खून बनाने की मशीन है ये दाने, इतना खून बनेगा कि आप डोनेट कर देंगे। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको ऐसे दानों के बारे में बताएंगे जो खून बनाने की मशीन है। ये दाने ना सिर्फ आपके शरीर में खून की कमी को पूरा करते हैं, बल्कि शरीर के खून को साफ भी करते हैं, जिससे कि आप हर तरह के रोग से बचे रहते हैं और स्वस्थ रहते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आयुर्वेद में ऐसी बहुत सी चीजें हैं जिनका सेवन करने से आप अपने शरीर को बीमारियों से बचा कर रख सकते हैं और शरीर को स्वस्थ और तंदुरुस्त बना सकते हैं। उन्हीं चीजों में से एक है किशमिश। जी हाँ दोस्तों, किशमिश के दाने भी हमारे शरीर को स्वस्थ और तंदुरुस्त बनाने का काम करते हैं। किशमिश एक ऐसा सुपर फूड है जो शरीर की हर बड़ी से बड़ी और हर भयंकर से भयंकर बीमारी को दूर करने का काम करता है। ये सुपर फूड हमारे शरीर में खून की कमी को पूरा करने के साथ साथ हमें डेढ़ सौ तरह के रोगों से भी बचाता है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं किशमिश से होने वाले फायदों के बारे में और फिर हम आपको बताएंगे कि आपने किशमिश का सेवन कैसे करना है। चलिए जानते हैं इससे होने वाले फायदों के बारे में। खून की कमी को पूरा करें। शरीर में खून की कमी को पूरा करने का सबसे आसान और सस्ता घरेलू उपाय है किशमिश के दानों का सेवन करना। आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आपने इन दानों का सेवन करना है जिससे आप खून की कमी को पूरा कर सकते हैं और अपने खून को साफ भी रख सकते हैं। अगर आपके शरीर का खून पूरा होगा और साफ होगा तभी आप हर तरह के रोग से बचे रह सकते हैं। calcium की कमी को पूरा करें। शरीर में calcium की कमी को पूरा करने का सबसे आसान सा उपाय है किशमिश का सेवन करना। अगर आपके शरीर की हड्डियां कमजोर हो गई हैं और उनमें दर्द रहता है तब आप किशमिश के दानों का सेवन जरूर करें। इससे आपकी हड्डियां मजबूत बनेगी और आपको जोड़ों में होने वाले दर्द से भी छुटकारा मिल जाएगा। कोलेस्ट्रॉल को सही रखें। किशमिश का सेवन शरीर में कोलेस्ट्रॉल के लेवल को सही रखता है। इसके सेवन से बैड कोलेस्ट्रॉल का लेवल कम होता है और अच्छे कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ जाता है, जिससे कि आप हार्ट से जुड़ी बीमारियों से बचे रहते हैं और आपको दिल का कोई भी रोग नहीं होता। हार्ट अटैक के खतरे को कम करें। दोस्तों, किशमिश का सेवन heart attack के खतरे को भी कम करता है। किशमिश खाने से शरीर का ब्लड सर्कुलेशन सही बना रहता है। अगर आपके शरीर में कोई भी ब्लॉकेज नस है तो वो भी इसके सेवन से खुल जाती है और आप हार्ट अटैक के खतरे से बचे रहते हैं। कैंसर के खतरे को कम करें। किशमिश का सेवन शरीर में कैंसर कोशिकाओं को फूलने से रोकता है। शरीर में पैदा होने वाली छोटी से छोटी बीमारी को ये तुरंत ही खत्म कर देता है, जिससे कि आप कैंसर जैसे बड़े और भयंकर रोग से बचे रहते हैं। इम्यून पावर को बढ़ाए।
दोस्तों, किशमिश का सेवन आपके शरीर में इम्यून पावर यानी कि रोगों से लड़ने की क्षमता को भी बढ़ा देता है, जिससे कि आप हर बड़े से बड़े और हर छोटे से छोटे रोग से बचे रहते हैं और आपको कोई बीमारी और कोई वायरस अपनी चपेट में नहीं ले पाता। इनके सेवन से आपकी इम्यून पावर बढ़कर दोगुना हो जाती है। पेट की बीमारी से बचाए। दोस्तों, किशमिश का सेवन पेट की बीमारियों को भी दूर रखता है। कब्ज और acidity को दूर करने के लिए ये रामबाण की तरह काम करती है। अगर आपको अल्सर की समस्या है तब भी आप किशमिश का सेवन जरूर करें। इसके सेवन से ये समस्या खत्म हो जाती है। दोस्तों, किशमिश का सेवन बड़ी आंत की बीमारियों से आपको बचा कर रखता है। तो दोस्तों, ये थे kishmish ke fayde. आइए अब जानते हैं आपको किशमिश का सेवन कैसे करना है और कैसे इन सभी फायदों को आपने इससे किशमिश से लेना है। आप इनका सेवन काढ़ा बनाकर कर सकते हैं। आइए जानते हैं आपने किशमिश का काढ़ा कैसे बनाना है। इसके लिए आपको एक बर्तन को आग पर रख देना है। अब इसमें आपने एक गिलास पानी डालना है। जब आपका पानी हल्का सा गर्म हो जाए तब इसमें एक मुट्ठी किशमिश को अच्छे से धोकर डाल देना है और अब इस पानी को आपने तब तक पकाना है जब तक कि ये पानी आपका आधे से कम न रह जाए, यानी कि आपका पानी एक तिहाई बचना चाहिए। और जब आपका पानी पक पक कर एक तिहाई रह जाए तो इसे आंच से नीचे उतार लें और इसे ढक करके पाँच से छह घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें। उसके बाद आपने इस पानी को एक गिलास में डालकर रख लेना है। आपका किशमिश का काढ़ा तैयार है। अब आपने इस काढ़े का सेवन रोजाना करना है और जो ये किशमिश के दाने बचे हैं इनको भी आपने खा लेना है। दोस्तों, अगर आप इसका सेवन रोजाना इसी तरीके से करते हैं, काढ़ा बनाकर रोजाना सेवन करते हैं और इन बचे हुए दानों को आप खा लेते हैं, तब इससे आपको चमत्कारी फायदे देखने को मिलेंगे। आपके शरीर की हर बीमारी इससे जड़ से खत्म हो जाएगी। आपके शरीर का खून साफ हो जाएगा, शरीर में खून बनने लगेगा और शरीर की हर तरह की बीमारी आपसे दूर रहेगी। आप रोग मुक्त बन जाएंगे। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आज ही आप इस काढ़े को अपने घर पर बनाएं और अपने लिए फायदा उठाएं। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए व बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन समय से आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।